ये जो किसान यहाँ पर अड़ा हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ आम आदमी की वजह से अड़ा हुआ है।
हम्म
जो पहले ठेले वाला इंसान था वो ए पी सरकारी मंडियों में जाकर कुछ भाव पे वहाँ से लाके अपना रोजगार चला रहा था, उसका सारा रोजगार खत्म हो जाएगा।
हम्म
आपसे पूछना चाहता हूँ, आप केरल का नारियल ले रहे थे पहले से, यू पी का आम पूरे देश में जा रहा था, कश्मीर का सेब पूरे देश में जा रहा था, ये क्या नया कर इन्होंने बुलाकर?
जी हाँ, जी, हाँ हाँ, हाँ हाँ। और अभी वर्तमान में देखा जाए तो ये बताया जा रहा है कि युवा को जो है बिल समझ में नहीं आ रहा है, या जो देश के किसान हैं उनको बिल नहीं समझ में आ रहा है, क्या कहेंगे इस पे आप?
जी देखिए, सरकार ने बस यही कोशिश करी है कि कैसे न कैसे करके किसान को वहाँ से हटाया जाए और आम आदमी की नज़र में किसान को गिराया जाए।
जी। हाँ जी।
उसने ये कहा कि किसान को समझाकर भेज दिया, अन्य और आरोप लगाए जैसे कई और आप खालिस्तानी के इनके, जिससे आम आदमी की नज़र में किसान को गिराया जाए।
जी, हम्म ठीक है।
ये जो किसान यहाँ पर अड़ा हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ आम आदमी की वजह से अड़ा हुआ है और पूरे देश के लिए अड़ा हुआ है।
हम्म हम्म
जैसे किसान चाहे अपनी एम एस पी पे गारंटी लिखवा के चला जाएगा, उसको बिल वापस कराने की कोई जरूरत नहीं, उसकी तो एम एस पी पक्की हो गई।
हम्म
वो एम एस पी लिखवाएगा कि C two plus fifty percent के आधार पे उसको गेहूं कितने रेट, मूंजी कितने रेट और बाकी चीज़ के कितने रेट मिलेंगे, वो चला जाएगा।
हम्म hmm हम्म हम्म हम्म
वो इसलिए अड़ा हुआ है कि जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग होने के बाद जो भी किसान का गुड़ है, जो भी प्रोडक्ट है, वो सारे एसी एसीओ की दुकान में जाएंगे।
हम्म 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 हम्म
और जब कॉन्ट्रैक्ट जो प्राइवेट मंडियाँ आ जाएंगी, प्राइवेट मंडिया से और बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्टर सब्जी और जो अन्य चीज़ है उन्हें ले लेंगे और अपनी ए सी वाली दुकानों में रखना शुरू कर देंगे।
ठीक है।
जो पहले ठेले वाला इंसान था वो ए पी सरकारी मंडियों में जाकर कुछ भाव पे वहाँ से लाके अपना रोजगार चला रहा था, उसका सारा रोजगार खत्म हो जाएगा।
हम्म
जो लाखों इंसान अपना रोजगार चला रहे थे वो सब खत्म हो जाएगा। बिल है farmer can produce trade and commerce promotion facilitation.
हाँ हाँ हाँ।
इस बिल में ये कहा है कि किसान जो किसान उगाता है, जो किसान की उपज है, वो पूरे देश में ले जाके कहीं भी बेच सकता है।
हम्म ठीक है।
ये था। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप केरल का नारियल ले रहे थे पहले से, यू पी का आम पूरे देश में जा रहा था, कश्मीर का सेब पूरे देश में जा रहा था, ये क्या नया कर इन्होंने बुलाकर लाकर और प्राइवेट मंडियाज ला दी।
हाँ जी हाँ, जी, हाँ हाँ, हाँ हाँ,
प्राइवेट मंडिया से क्या होगा, मैंने बी एस एन एल का एग्जाम्पल से समझाता हूँ।
ठीक है ठीक है।
बी एस एन एल company थी, सरकारी कंपनी थी, एयरटेल आई, टाटा डोकोमो आई, कुछ समय के लिए बी एस एन एल से अच्छे अच्छे प्लान दिए, लोगों को आकर्षित किया।
हम्म हम्म
जब बी एस एन एल के पास लोग खत्म हो गए, बी एस एन एल बंद हो गई, बी एस एन एल बिक गई।
हम्म हम्म
ऐसी ए पी एम सी के जो सरकारी मंडी उनके साथ भी ऐसा ही होगा।
हाँ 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 हाँ
जब वो शुरुआत में दो साल अच्छे अच्छे पैसे देंगे, किसान को अपनी ओर आकर्षित करेंगे, जब चारों तरफ कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग फैल जाएगी और ए पी एम सी में लेन देन नहीं होगी, ए पी एम सी बंद हो जाएंगी।
हम्म हम्म हम्म
दूसरा बिल दूसरा बिल है contract farming.
हम्म
Contract farming Uttar Pradesh का, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का किसान पहले से कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर रहा है, गन्ने की कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कर रहा है। गन्ने की कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में उत्तर प्रदेश पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसान को कोई हक नहीं दिया जाता।
हम्म
कि कितने पैसे देने हैं, किस रेट में गन्ना लेना वो और कितना गन्ना लेना है वो गन्ना मिल गन्ना मिलता करता है। अगर किसान ने गलती से ज्यादा गन्ना बो दिया तो गन्ना मिल नहीं लेगा, गन्ना मिल की कोई गारंटी नहीं है। जब गन्ना मिल बने थे एक कानून बनाया गया था कि चौदह दिन के अंदर किसान को उसका पेमेंट मिलना चाहिए। अगर चौदह दिन के अंदर आप किसान को पेमेंट नहीं देते तो ब्याज समेत उसको पैसे मिलने चाहिए। मगर क्या हुआ, किसान का दो दो साल तक का पेमेंट रुका हुआ था। फिर बी एम सिंह जी ने बी एम सिंह जी ने सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट में याचिका दर्ज करी और कड़े परिश्रम के बाद किसानों को उनका हक दिलाया। मगर कुछ समय बाद किसानों को एक ढेला टाइम पर नहीं मिला, एक ढेला जो टाइम पर मिला हो। पिछले पिछले साल का फरवरी से मार्च तक का पेमेंट अभी तक का किसान का नहीं आया। ये है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, ये है मोदी जी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। उसमें कोई कोई भी किसान को हक नहीं दिया जा रहा। ऐसे ही यहाँ होगा। तीसरा बिल है असेंशियल कमोडिटीज एक्ट उन्नीस सौ पचपन। उस बिल में ये कहा है कि किसान की जो उपज है, जो किसान पैदा करता है, वो उसका स्टॉक करके जब अच्छा रेट होगा उसको तब बेच सकता है। दस बीघे का किसान जो ज्यादा ज्यादा साठ कुंटल या ज्यादा साठ कुंटल गेहूं जो पैदा करेगा, उसके लिए उसे स्टॉक के लिए पैसे भी चाहिए, व्यवस्था भी चाहिए। और बल्कि जब तीन तीन महीने में उपज आती है तो किसान बस भगवान से हाथ जोड़ता है कि मेरी फसल आए और बस बिक जाए जल्द से जल्द अच्छे रेटों में, क्योंकि उसके घर में शादी होती है, ट्रैक्टर का रिपेयरमेंट, बच्चों की फीस, अन्य कई खर्च होते हैं, जिसलिए किसान सोचता है कि बस उपज आए और बिक जाए। तो वो क्या स्टोर करेगा, क्या स्टोर कर पाएगा वो। और दूसरी बात, इसमें भी व्यापार ढूंढा गया है। इसमें व्यापार ये है कि जो अडानी है, अडानी की हरियाणा में बड़ी बड़ी स्टोरेज बन चुकी है पहली।
हाँ,
वो क्या करेंगे, किसान से दो तीन साल में जब स्टोरेज फुल हो जाएंगी वो किसान के पास जाएंगे और किसान से कहेंगे कि हमारे पास ऑलरेडी स्टोरेज है, जो आपने गेहूं दो हज़ार या बाईस सौ में पिछले साल बेची थी वो हमें चौदह सौ में दो, वरना मत दो, हमारे पास ऑलरेडी स्टोरेज है। ऐसा ही होगा।
लेकिन आपको सारी जानकारी है, फिर भी सरकार कह रही है आपको बिल नहीं समझ में आया, ये बात क्या है?
वो सरकार कह रही है, वो आम आदमी को आम आदमी का पागल बना सकती है, किसान का पागल नहीं बना सकती।
हाँ। हाँ, हाँ।
सरकार ने कहा कि हम ये इस बिल के ऊपर इस बिल के ऊपर
हाँ, बोलिए बोलिए
इस बिल के ऊपर कई साल से चर्चा हो रही है। जो कई साल से चर्चा हो रही थी वो किसान ने पंद्रह दिन के अंदर उसके अंदर बारह गलतियां निकाल दी।
हाँ, हाँ।
इतने बड़े अर्थशास्त्री हैं सरकार के।
हाँ, हाँ।
जो कई साल से चर्चा हो रही थी किसान ने केवल चंद दिनों में निकाल दी।
हाँ।
या तो अर्थशास्त्री पागल है या किसान ज्यादा पढ़ा लिखा हो गया, इन दोनों में से कुछ एक ही हुआ है।
तो फाइनली अब सरकार को क्या कहना चाहेंगे?
सरकार को ये तीनों काले कानून,
लेकिन सरकार ने तो फरमान तो अपना जारी कर दिया सरकार ने कि भाई ये हम दो साल के लिए इसको रद्द कर सकते हैं, बिल वापसी में कोई बात नहीं होगी, अब कोई मीटिंग भी नहीं होगी, तो क्या कहना चाहेंगे?
दो साल के लिए वापसी का इनका जो ये ऐलान है वो इसलिए है, जैसे पुलवामा अटैक हुआ, जब पुलवामा अटैक हो, आ, होने से पहले बीजेपी सरकार आने के कोई आसार नहीं थे।
हाँ, हाँ। हाँ।
पुलवामा अटैक हुआ, अर्नब गोस्वामी की चैट लीक हो रही है, सबको पता है कि बीजेपी ने करवाया।
हाँ।
वो इसलिए करवाया कि जब अटैक हो जाएगा, अटैक के बाद हम पाकिस्तान पे स्ट्राइक कर देंगे और किसान पहले से देशभक्त है, वो जय मोदी जय मोदी करके मोदी को वोट दे देगा और मोदी सरकार को जिता देगा।
तो ये जो नया युवा है भारत का, जो भारत का युवा है वो समझ रहा है पूरे गेम को।
हाँ जी, बिल्कुल समझ रहा है बिल्कुल समझ रहा है।
जी,
और बस ये औरों को पागल बना रहे हैं, बस किसान को पागल नहीं बना सकते।
जी वोट तो आपने भी दिया होगा।
वोट हाँ, अगर हम आपको वोट देते हैं तो आपका फर्ज नहीं बनता आप हमारे लिए कुछ करें, आपका फर्ज बनता है।
बिल्कुल।
कि किसान को खेती से बेदखल करना, ताकि किसान व मजदूर शहरों में जाएं और इन्हें दिहाड़ी मजदूर सस्ते में मिल सके।
हाँ हाँ, हाँ हाँ
जब किसान शहरों में चल जाएंगे, खेती ठप हो जाएगी। इसके बाद मैं बताना चाहता हूं कि उन्नीस सौ सत्तर में जो गेहूं का रेट था वो छिहत्तर रुपए प्रति क्विंटल था और आज दो हज़ार बीस में गेहूं का रेट उन्नीस सौ पच्चीस था, उन्नीस सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल था। पचास साल में कुल पच्चीस परसेंट बढ़ोतरी हुई। और अगर हम अन्य क्षेत्र में देखें, सरकारी नौकरियों को देखें, सरकारी नौकरी में डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर गुना बढ़ोतरी हुई। सरकारी टीचर की में देखें दो सौ अस्सी से तीन सौ बीस गुना बढ़ोतरी हुई। अगर इनकी में इनकी सैलरी में अगर पच्चीस गुना बढ़ोतरी बढ़ोतरी होती ना, या नौकरी छोड़ के बैठ जाते। लेकिन किसान आज भी खेती कर रहा है, किसान आज भी खेती कर रहा है। उसके मन में ये आस है भैया कभी ना कभी टाइम आएगा आएगा। अब उसके बाद जो विधायक जी हैं, यूपी के विधायक जी की सैलरी बता देता हूं आपको। उनकी सैलरी वन एक महीने की one lakh eighty seven thousand. उसके अंदर उनको क्या क्या मिलता है? छह हजार रुपए महीने के मोबाइल के रिचार्ज के, एक आदमी का छह सौ रुपए का तीन महीने का रिचार्ज हो जाता है, जिसमें अनलिमिटेड कॉल नेट मिलता है। ऐसा छह हजार का कौन सा रिचार्ज हो रहा है भैया उनका? साथ में एजुकेशन कॉस्ट, हेल्थ अलाउंस, अगर ये सब उनको मिलने, किसान को भी मिलने चाहिए। किसान इस समाज का व्यक्ति है, किसान इस समाज में रहता है। इनका डिजाइन ऐसा है कि किसान को गरीब का गरीब ही रखा जाए, इनको मजदूर चाहिए। ये मोदी जी ने कहा था कि वो बिहार मॉडल लागू करना चाहते हैं। मोदी जी ने कहा कि वो बिहार मॉडल लागू करना चाहते हैं। बिहार का चालीस से पचास बीघे वाला किसान यहाँ के मजदूरी करता है। ये है मोदी जी का बिहार मॉडल।
सही बात है, सही बात, बहुत बढ़िया। ये हमारे हमारे यहाँ
कोई भी दाढ़ी बनाने से कोई रविंद्रनाथ टैगोर नहीं बन जाता। रविंद्रनाथ टैगोर बनने के लिए उनके जैसे कर्म करने पड़ते हैं, तब उनके नाम उनके टैग लगेगा रविंद्रनाथ टैगोर जैसे कर्म कर रहे हैं, जो कर नहीं सकते, लगना
जो उन्होंने कभी कर नहीं सकते, लगना ही नहीं है, वो दाढ़ी थाम ली भाई
ना, थाम नहीं बढ़ेगी अभी तो।
हाँ।
और जैसे इन्होंने और किसान को और भी पागल बनाया, ये कह रहे हैं कि फंडिंग कहाँ से आ रही है, ये कहाँ से आ रहा है। और भी पहले वाटर क्लब पे मेरठ में और भी कई धरने हुए, वहाँ भी किसानों अपने खाने की व्यवस्था स्वयं की, यहाँ भी किसान अपनी खाने की व्यवस्था स्वयं कर रहे हैं। इसमें कोई नहीं है। किसान पूरे देश को खिलाता है, क्या वो अपने आप में नहीं खिला सकता एक दूसरे को? किसान पूरे देश का अन्नदाता है। जब ये अन्नदाता पे ऐसे आरोप लगाएंगे तो फिर क्या होगा, देश का भविष्य क्या रहेगा?
अन्नदाता भी ऐसे ऐसे आरोप लगा रहे हैं।
किसान अन्न का दाता है, फिर भी चूसा जाता है।
सही बात।
अगर हम अगर हम सिर्फ पचास सालों में, आपको आंकड़े बताए, पचास सालों में कुल किसान के गेहूं के रेट सौ गुना बढ़ा दें तो सात हजार दो सौ रुपए प्रति क्विंटल बैठेंगे, सात हजार छह सौ रुपए प्रति क्विंटल, सॉरी इतने बैठेंगे। फिर ये कहेंगे इतना पैसा कहाँ से आएगा, कॉर्पोरेट के लिए कॉर्पोरेट के लिए इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, एम पी एम एल ए की सैलरी के लिए इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, ये किसी ने नहीं पूछा। सब ये पूछेंगे कि ये इतना पैसा कहाँ से आया। किसान बस ये कह रहा है कि हमें स्वामीनाथन आयोग के आधार पर C two plus fifty percent के आधार पर हमारी एम एस पी तय होनी चाहिए। अगर ये एम एस पी तय हो गई, हमारे गेहूं के रेट कम से कम अट्ठाईस सौ होंगे और हमारे गन्ने के रेट कम से कम चार सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल होंगे।